rohitsharma और इंडिया के chief selector Ajit Agarkar reason reveal करके बताया कि Rinku Singh एंड kl Rahul को World Cup Squad में क्यों नहीं इंक्लूड किया गया है। जहां गाइस आज प्रेस कॉन्फ्रेंस था एंड ये बहुत सारे लोगों के मन में सवाल था कि Rinku Singh स्क्वाड में कैसे नहीं आए, तो इससे रिलेटेड अजीत अगरकर कहे कि Rinku Singh का exclusion was the toughest decision. इसमें रिंकू की कोई गलती नहीं है। We felt Rohit can have an extra spin option with two wrist spinners. वो रिजर्व्स में तो it shows कि वो कितना क्लोज थे सिलेक्शन के। सो या बेसिकली उन्होंने कहा कि rohitsharma को एक एक्स्ट्रा स्पिन ऑप्शन भी चाहिए था एंड इसीलिए उन्होंने कुलदीप यादव एंड युजवेंद्र चहल दोनों को स्क्वाड में लिए। एंड यही सेम चीज rohitsharma भी एक्सप्लेन करके कहे कि I wanted four spinners in the squad. मैं यहां पर रीजन नहीं बताऊंगा, I let you know in the USA. But यार now coming to kl Rahul, वो तो रिजर्व्स में भी सेलेक्ट नहीं हुए, completely out of the squad. तो इसके बारे में बात करते हुए अजीत अगरकर कहे कि Rahul has been batting at the top order, हम लोग मिडिल ऑर्डर विकेट कीपर ढूंढ रहे थे एंड इसीलिए we felt कि संजू सैमसन के पास वो एबिलिटी है जो कि डाउन द ऑर्डर बैटिंग कर सकते हैं। It's about the slots we needed to fill and इसीलिए हम लोग ने पंत एंड सैमसन को बैक किया है। सो या गाइस, होपफुली आप लोग को और क्लैरिटी मिल गया होगा। सो इसको लेकर आपका क्या ओपिनियन है आप मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना।